Hello friends, welcome back to my YouTube channel. जैसे कि फ्रेंड्स, मैं इस चैनल पे जो है टेक्निकल से रिलेटेड कंसेप्ट क्लियर कराते हैं और अच्छे अच्छे टेक्नोलॉजी के साथ आप लोगों के साथ प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। तो अगला पार्ट जो मैंने पार्ट नंबर वन दिया था कि जहाज़ कैसे उड़ता है और किस तरह से वो रनवे पे चलने स्टार्ट करती है, तो मैंने पार्ट नंबर वन में दे दिया है, ठीक है, जो जेट इंजन से है, ठीक है। आज पार्ट नंबर टू है कि जब जहाज़ चल चल चलती है, चलते चलते वो एकाएक किस तरह से जो है हवाओं में उड़ने लगती है, आज उस पर पार्ट नंबर टू में हम चर्चा करेंगे। उससे पहले यदि आप लोग फ्रेंड्स, आप लोग पूरी वीडियो को वॉच कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर जो है शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये इतना अच्छा इंटरेस्टेड टॉपिक आप लोगों को देता हूँ यह चैनल। तो रिक्वेस्ट है आप सबसे कि पूरी वीडियो को वॉच कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड टॉपिक आजकल चल रहा है, ठीक है। तो साइंस से रिलेटेड थोड़ी सी वीडियो मैं दे रहा हूँ फ्रेंड्स आप सबको, ठीक है, और थ्योरी से रिलेटेड दे रहा हूँ, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है। और जो ये क्या नाम है, सीएनसी से रिलेटेड जो अपना एक सीरीज चल रही है वो आगे चलती रहेगी, लेकिन आज पार्ट नंबर टू में जहाज़ से रिलेटेड दे रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए, जब मैंने आप लोगों को बताया था फर्स्ट वीडियो में कि फर्स्ट वीडियो में जो है जेट इंजन, जेट इंजन थोड़ा सा मैं आप लोगों को रिव्यू देना चाहता हूँ, जैसे कि इसके बारे में मैंने बता चुका हूँ इस चैनल पे, ठीक है। क्या चैनल पे बता चुका हूँ, लास्ट में मैं अभी मैं एक ऐसा कॉन्सेप्ट बताऊंगा आप लोगों को ना कि पूरा ओवरऑल आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि जहाज़ रनवे पे कैसे चलती है और कैसे उतरती है, स्टॉप कैसे लेती है और एक कौन सा फोर्स लगाती है कि वो उड़ जाती है। बहुत ज़्यादा और सरल शब्दों में मैं बता दूंगा, फिर आप लोगों को कभी डाउट नहीं होगा कि जहाँ से एक हमारा नियम है, आप लोग पढ़े होंगे बर्नौली का नियम, ठीक है, बर्नौली का प्रमेय। आखिर वो उसमें जो साइंटिस्ट जी हैं वो क्या कहे हैं कि यदि जो वहाँ से दिया गया है, इंजीनियरिंग में एक सब्जेक्ट होता है, डिप्लोमा इंजीनियरिंग में एक सब्जेक्ट होता है जो आ, जो है हाइड मेरे ख्याल से जो है हाइड्रोलिक में ये जो एक हाइड्रोलिक का सब्जेक्ट है उसमें जो है ये बर्नौली जी ने अपना जो मेथड है उसको बारे में, सिद्धांत के बारे में बताया है। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि बम बर्नौली जी का सिद्धांत था कि जो है इसका मतलब होता है कि ऊर्जा को संरक्षण करना, ठीक है। ऊर्जा को संरक्षण करना यानी हमारा जो स्थितित ऊर्जा होती है या फिर अपना स्थितित ऊर्जा हो गया, बंदा गिर रहा है, ऊपर से कोई बंदा गिर रहा है तो उसकी तो स्थितित ऊर्जा कम हुई, इसकी स्थितित ऊर्जा तो कम हो गई लेकिन गतित ऊर्जा बढ़ गई, ठीक है। तो कहाँ से वो बराबर हो गया कि नहीं, गतिज ऊर्जा बढ़ गई, स्थित ऊर्जा घट गई, दोनों मिलकर बराबर हो गया, यानी ऊर्जा संरक्षण का नियम बताया गया। ठीक उसी प्रकार से आज मैं उसी कंसेप्ट के साथ इसमें क्लियर करूंगा, ठीक है। तो आप लोग पूरी वीडियो को वॉच कीजिएगा। चलिए देखते हैं इसका, पहले एक पढ़ लेते हैं इसको और उसके बाद आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। बर्नौली जी प्रमेय, ठीक है, अनुसार बर्नौली की प्रमेय के अनुसार किसी बहते हुए तरल में जहाँ वेग अधिक होता है वहाँ दाब कम होता है, जहाँ वेग कम होता है वहाँ दाब अधिक होता है। इसका प्रयोग वायुमन वायुयान के पंखों में बनाने के लिए किया जाता है। पंख के आकृति के कारण पंख के ऊपरी तरह ऊपरी तल की वायु का वेग नीचे की तल की वायु के वेग से अधिक होता है। फ्रेंड्स, आप लोगों को समझ में आया होगा। जैसे कि यहाँ पे जो है हाइड्रो से रिलेटेड जो तरल पदार्थ है, तरल है, वहाँ से ये बर्नौली जी ने कहा है। तो जैसे कि वहाँ पे ये बताए हैं कि जैसे तरल पदार्थ है, कोई तरल है, ठीक है, वहाँ पे वहाँ दाब कम होता है, ठीक है। अगर वहाँ पे तरल में जहाँ वेग अधिक हो यानी गति अधिक हो वहाँ दाब कम होता है, जहाँ वेग कम हो वहाँ दाब अधिक होता है, जाहिर सी बात है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये इन्होंने कहा है। तो मैं इस तरह से रिलेट करके आप लोगों को वहाँ बताऊँगा। यही नियम वहाँ पे लागू किया गया है जहाज़ जब उड़ती है। देखिए यहाँ पे आप लोगों को पूरी वीडियो को देखिएगा और तभी समझ में आएगा फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पर मैं अच्छे ढंग से आप लोगों को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा, आप लोग पूरी वीडियो को वॉच कीजिएगा। जैसे यहाँ पर फ्रेंड्स मान लीजिए कि कोई एक ये उसकी जो ब्लेड की आकृति होती है फ्रेंड्स, उसकी ब्लेड की जो आकृति होती है कुछ इस नुमा होती है फ्रेंड्स, ठीक है। जहाज़ की जो ब्लेड की आकृति होती है, विंड की विंग की आकृति होती है, कुछ इस नुमा होती है। तो जब सामने से हवाएं पड़ती हैं, जब सामने से हवाएं पड़ती हैं तो फ्रेंड्स एक हवाओं का एक हवाओं का जो आ, कलर है इस तरह से मैंने एक्टिवेट किया है, दूसरे हवाओं का कलर इस तरह से एक्टिवेट किया है, ठीक है। तो एक जो ब्लेड का जो आकार होता है, जो उसकी डिजाइन्स होती हैं, इस तरह से किया जाता है कि उसके नीचे वाला आकार एकदम स्ट्रेट होता है और ऊपर का आकार थोड़ा सा कर्व होता है, ठीक है। इतना तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब कर्व होता है फ्रेंड्स, इसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक है, इंजीनियरिंग लॉजिक है, ठीक है। अब क्या लॉजिक है आगे देखिए आप लोग। देखिए ये जैसे आप लोगों को दिया गया, जैसे कि मान लीजिए कि ये अपनी हवा चल रही है, ठीक है, हवा चल रही है, मान लीजिए कि आ, ये इस स्थान पे हम लोगों को पहुंचना है। एक मिनट फ्रेंड्स, इस तर इस स्थान पे हम लोगों को पहुंचना है फ्रेंड्स, ठीक है, इस स्थान पे पहुंचना है। अब फ्रेंड्स हम इधर से अगर जाएंगे, देखिए ये सीधा है, अगर इधर से जाएंगे तो यहाँ इधर से तो जल्दी पहुंचेंगे, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ से अगर कर्व है फ्रेंड्स, यहाँ से कर्व है और एक ही समय में, एक ही समय में यहीं दोनों को यहीं पहुँचना है, तो फ्रेंड्स वहाँ पर एक लॉजिक लगता है कि हम क्या करेंगे कि इसके, इसके गति से इसकी गति हम बढ़ा देंगे। क्या करेंगे कि इसकी गति बढ़ा देंगे, तभी फ्रेंड्स हम यहाँ तक इसके साथ पहुँच सकते हैं। कैसे फ्रेंड्स, अगर फ्रेंड्स मान लीजिए कि यह एक किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चल रही है, तो अगर इसको रास्ता तय ज़्यादा करना है तो इसको क्या करेंगे कि स्पीड बढ़ा देंगे, इसकी स्पीड बढ़ा देंगे, तभी फ्रेंड्स यह भी एक किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से यहाँ पे पहुँचेगी। अगर फ्रेंड्स जहाँ पे स्पीड, ठीक है, स्पीड अधिक होगी, प्रेशर वहाँ पे कम होगा, जहाँ पे प्रेशर कम होगा वहाँ पे स्पीड अधिक होगी। फ्रेंड्स ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे जब यहाँ पे जब स्पीड बढ़ेगी फ्रेंड्स तो यहाँ हवाओं का जो प्रेशर हो जाएगा वो कम हो जाएगा और यहाँ का प्रेशर बढ़ जाएगा, जहाँ पे एक थ्रस्ट लोड पैदा होगा, लिफ्टिंग फोर्स पैदा होगा, जिसके वजह से जहाज़ ऊपर की तरफ उड़ जाती है। अब फ्रेंड्स ये क्या है देखिए फिर, ठीक है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि जब गति तेज़ होती है तो हवाओं में जो प्रेशर होता है वो कम हो जाता है और जहाँ पे गति स्लो होती है वहाँ पे प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक है। तो गति, गति यहाँ पे फ्रेंड्स गति ज़्यादा होने के कारण, ठीक है, एक मिनट फ्रेंड्स, यहाँ पे फ्रेंड्स गति ज़्यादा होने के कारण, गति ज़्यादा होने के कारण ऊपर का प्रेशर कम हो गया और गति कम होने के कारण नीचे का प्रेशर बढ़ गया फ्रेंड्स। इसके वजह से जो है नीचे वाला जो है प्रेशर अगर बढ़ गया और ऊपर का प्रेशर कम हो गया, स्पीड ज़्यादा है तो नीचे का एक फोर्स लगता है, जिसकी वजह से ऊपर का जो प्रेशर है कम होने के कारण ऊपर गाँव ये जहाज़ उड़ जाती है। बस यही लॉजिक है फ्रेंड्स, बर्नौली जी ने यही कहा था कि ये जहाँ पे हवाओं का यानी गति जहाँ पे तेज़ होगी प्रेशर वहाँ पे कम होगा, और जहाँ पे प्रेशर कम होगा वहाँ पे स्पीड क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो इसका उल्टा भी होता है फ्रेंड्स, जहाँ पे गति कम होती है वहाँ पे प्रेशर ज़्यादा होता है, लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स स्पीड ज़्यादा होगी और प्रेशर कम होगा, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को पता होना चाहिए फ्रेंड्स, यही लॉजिक है फ्रेंड्स और कुछ नहीं था इसमें, ठीक है। और आगे थोड़ा सा और देख लेते हैं हम लोग कि क्या कुछ है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए देखिए यहाँ पे पूरे अच्छे ढंग से समझाया गया है फ्रेंड्स, मैं आप लोगों के साथ देखा दिखाने की पूरी कोशिश करता हूँ। बर्नौली जी का ये प्रिंसिपल एग्जाम्पल है फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल बताया गया है कि ये विंग है जो इस प्रकार से है फ्रेंड्स इसका, ठीक है। जैसे मैं आप लोगों को बता दिया कि यहाँ पे देखिए हाई प्रेशर है, क्योंकि यहाँ पे एक स्टेट है, यहाँ की गति स्लो है और यहाँ की गति अधिक है, क्योंकि ये कर्व है तो एक ही बार में एक ही स्थान पे पहुँचना है। तो एक इस स्थान पे पहुँचने के लिए इधर से मान लीजिए हम जा रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे हमको घूम के जाना है, ठीक है, घूम के जाना है और एक ही समय पहुँचना है, तो डेफिनेटली आप लोग जब एक ही समय में वहाँ पे पहुँचना है तो इसकी स्पीड कम ज़्यादा कर देंगे, इसकी स्पीड उतनी ही रहेगी, इस वजह से इसकी स्पीड लिमिट रहेगी, इसकी स्पीड अधिक रहेगी और एक ही समय पे आके यहाँ पे पहुँच जाएंगे। तो जहाँ पे यहाँ पे स्पीड अगर ज़्यादा हुई तो प्रेशर कम हुआ, और जब प्रेशर कम हुआ फ्रेंड्स, यहाँ पे स्पीड कम है, और तो जब स्पीड कम है फ्रेंड्स तो यहाँ का जो है प्रेशर बढ़ जाएगा, और जब प्रेशर बढ़ेगा तो यहाँ पे जो है स्पीड कम होगी, यहाँ पे प्रेशर कम रहेगा, धीरे सीधा ओपनिंग लिफ्टिंग एक फोर्स जनरेट होगा, जिसके वजह से अपना जहाज़ जो है हवाओं में विंग हो, हवाओं में उड़ने लगेगा, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स ये छोटा सा जो है आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है फ्रेंड्स। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बगल में बेल आइकन को घंटी को जरूर ओपन कर लीजिएगा, क्योंकि ये कोई बताने वाला नहीं है फ्रेंड्स, क्योंकि ये नए नए टेक्नोलॉजी है फ्रेंड्स, किस तरह से जहाज़ उड़ती हैं आसमानों में। आप इसको एक बार नहीं समझ में आया तो फिर से वीडियो को देख लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। देखिए और मैं आप लोगों के साथ भी दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए यहाँ पे आ, स्लो स्पीड है, हाई प्रेशर है फ्रेंड्स, जैसे मैंने आप लोगों को बताया। और फिर उसके बाद यह हवाओं को देख लीजिए, लिफ्टिंग फोर्स कैसे लगता है। इस तरह से सारा कुछ मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश किया, आप लोग समझ गए होंगे फ्रेंड्स बहुत अच्छे ढंग से। और तीसरी वीडियो जो आएगी वो फ्रेंड्स बहुत, यहाँ पे देखिए थ्रस्ट लोड लगेगा, वेट होगा, सब कुछ यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आप लोगों को एक जो है फिगर के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब आगे फ्रेंड्स एक चीज़ और मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जैसे कि जब नेक्स्ट वीडियो आएगी ना, उस वीडियो में किस तरह से वो जो है आ, वो टर्न होती है, बाएं किस तरह से घूमती है, वो राइट लेफ्ट किस तरह से होती है, नेक्स्ट वीडियो ये रहेगी। और देखते हैं कि आ, जो है मेंबर्स का क्या मांग होता है, उसी तरह से वीडियो आगे आती रहेंगी। और फ्रेंड्स एक चीज़ और मैं बता दूं कि जो एरोप्लेन होती है उसका इंजन बंद नहीं होता है। अगर वो लैंड करती है, नीचे आती भी है तो उसका इंजन बंद नहीं होता है। सिर्फ सिर्फ हवाओं की जो थ्रस्ट फोर्स होता है, जैसे मैं जेट इंजन में बता चुका हूँ कि जो हवाओं का जो है गति होती है, हवाओं का जो इधर से इंटर करती है फिर एग्जॉस्ट की तरफ फेंकती है, उस हवाओं की गति को सिर्फ हम लोग चेंज कर देते हैं, बाहर कर देते हैं, जिसकी वजह से जो है वो थ्रस्ट लोड नहीं लग पाता है और हवाई जहाज़ स्लो होती चली जाती है। यही बस थोड़ी सी टेक्नोलॉजी है फ्रेंड्स। तो आगे देखते हैं कौन सी वीडियो जो है मेंबर्स की मांग होती है, उसी के आधार पर मैं वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम फ्रेंड्स।